इस video में हम देखने वाले WordPress website में testimonial slider को किस तरह से ऐड करते हैं या फिर testimonial को carousel फॉर्मेट में किस तरह से ऐड करते हैं। तो इसको ऐड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हम एक सिंपल plugin का यूज़ करने वाले हैं। तो plugin को ऐड करने के लिए सबसे पहले plugin के सेक्शन में चलते हैं। plugin के सेक्शन में आने के बाद यहाँ पर आपको ऐड न्यू पर क्लिक कर लेना है। ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक plugin का नाम सर्च करना है। तो यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है testimonial slider. Testimonial slider enter करने के बाद यहाँ पर आपको एक plugin दिखाई देगा। तो आपको सबसे पहले इस plugin को यहाँ पर इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है। plugin के इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पर आपको एक testimonial का ऑप्शन विजिबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। उस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको testimonial ऐड करने के लिए ऑप्शन अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ पर आपको ऐड testimonial का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको testimonial का टाइटल इंटर करने के लिए ऑप्शन दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको testimonial का जो नाम है वो यहाँ पर इंटर कर लेना है। तो मैं यहाँ पर testimonial का नाम इंटर कर लेता हूँ। उसके बाद आप जो भी testimonial का कंटेंट रखना चाहते हो तो उसको यहाँ पर इंटर कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ। testimonial का कंटेंट इंटर करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पर आप उसकी डेजिग्नेशन सेलेक्ट कर लेनी है। डेजिग्नेशन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कंपनी सेलेक्ट कर लेनी है। कंपनी इंटर करनी है यहाँ पर आपको। उसके बाद आप लोकेशन रखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको लोकेशन इंटर कर लेना है। उसके बाद आप रेटिंग रखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको रेटिंग भी सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको फीचर इमेज सेट करने के लिए एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप फीचर इमेज भी सेट कर सकते हो। तो मैं इस फीचर इमेज को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। फीचर इमेज सेलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर आना है और यहाँ पर पब्लिश पर क्लिक कर देना है। तो हमारा testimonial सक्सेसफुली पब्लिश हो चुका है। आप अगर और भी testimonial ऐड करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली यहाँ पर ऐड testimonial के बटन पर क्लिक करके और भी testimonial ऐड कर सकते हो। आपके सारे testimonial ऐड करने के बाद आपको फिर से testimonial के ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको शॉर्ट कोड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो शॉर्ट कोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शॉर्ट कोड ऐड करने के लिए एक बटन दिया जाएगा। तो आप फर्स्ट टाइम ये plugin use कर रहे हो तो आपको यहाँ पर सबसे पहले ऐड न्यू पोस्ट पर क्लिक कर लेना है। लेकिन मैंने पहले से एक शॉर्ट कोड बना के रखा है तो मैं आपको इसे को एडिट करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ बेसिक सी सेटिंग कंप्लीट कर लेनी है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको लेआउट सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल हम यहाँ पर स्लाइडर में हमारे testimonial डिस्प्ले करना चाहते हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पर स्लाइडर लेआउट सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पर आपको carousel का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करके रखा है। बाद में यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको डेस्कटॉप, टैबलेट और मोबाइल में कितने कॉलम डिस्प्ले करना चाहते हो तो वो कॉलम यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेने हैं।
कॉलम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्पीड इंटर कर लेना है। स्पीड की जो वैल्यू है वो इंटर कर लेनी है यहाँ पर। बाद में यहाँ पर आपको carousel का ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, तो आप जो जो चीज़ें इनेबल करना चाहते हो तो उसको यहाँ पर आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे auto play time out enter कर लेना है। Auto play time out enter करने के बाद यहाँ पर इसका आप प्रीव्यू देखना चाहते हो तो आपका testimonial का प्रीव्यू भी यहाँ पर आप देख सकते हो। इतना सब हो जाने के बाद यहाँ पर आपको पब्लिश पर क्लिक कर देना है। हमने ऑलरेडी पब्लिश करके रखा है तो इसलिए यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पर आपको थर्ड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा फील्ड सिलेक्शन का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप जो जो चीज़ें डिस्प्ले करना चाहते हो वो चीज़ें यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेनी है। मैंने फिलहाल यहाँ पर सारी चीज़ें इनेबल कर ली है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपडेट पर क्लिक कर लेना है। आप अगर अपने हिसाब से कस्टमाइज स्टाइल करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको स्टाइलिंग का ऑप्शन भी दिया गया है। फिलहाल मैं बाय डिफॉल्ट यहाँ पर रखना चाहता हूँ। हमारी सारी सेटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर आपको एक शॉर्ट कोड दिखाई देगा, तो इस शॉर्ट कोड को आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है। शॉर्ट कोड को कॉपी करने के बाद आप जिस भी पेज में अपने testimonial डिस्प्ले करना चाहते हो तो उस पेज को ओपन कर लेना है। उसके बाद उस पेज के बैक एंड में जाना है। पेज के बैक एंड में आने के बाद यहाँ पर हमें शॉर्ट कोड का कंट्रोल ऐड कर लेना है या फिर टेक्स्ट एडिटर ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो शॉर्ट कोड कॉपी किया था उस शॉर्ट कोड को यहाँ पर हमें पेस्ट कर देना है। शॉर्ट कोड को पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हमें इस पेज को अपडेट कर देना है। तो पेज के अपडेट हो जाने के बाद चलिए अभी हमारे पेज का आउटपुट यहाँ पर देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो हमारे testimonial यहाँ पर सक्सेसफुली ऐड हो चुके हैं slider फॉर्मेट में। तो यहाँ पर मैंने दो कॉलम सेलेक्ट किए थे तो इसलिए यहाँ पर मेरे दो कॉलम दिखाई दे रहे हैं। आप देख सकते हो हमारा testimonial सक्सेसफुल यहाँ पर स्लाइड भी हो रहा है। आप यहाँ पर नेविगेशन ऐड करना चाहते हो तो नेविगेशन बटन भी ऐड कर सकते हो। फिलहाल मैंने नेविगेशन बटन हाइड करके रखे है। ये इसका फर्स्ट carousel ऑप्शन था। आप अगर सेकंड carousel ऑप्शन को ट्राई करना चाहते हो तो उसको भी ट्राई कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये सेकंड carousel ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर आपको, और उसके बाद यहाँ पर आपको अपडेट पर क्लिक कर लेना है। अपडेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इसका प्रीव्यू देख लेना है। तो आप देख सकते हो पहले हमारी इमेज साइड में थी और कंटेंट एक साइड में था। अभी हमारे इमेज फर्स्ट आ चुके हैं और नीचे कंटेंट आ चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये प्रॉपरली स्लाइड हो रहा है। तो इस तरह से सिंपल तरीके से आप अपने WordPress के website में testimonial को ऐड कर सकते हो। अगर इस video से रिलेटेड आपको कोई क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हो। फिलहाल के लिए तो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में।